स्वागत है आपका PurePolitics में। जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि राज्यों के चुनाव, जो अभी पांच राज्यों के चुनाव हुए, जहां पर चार राज्यों में BJP की सरकार बन गई, अगले इस साल में ही दो राज्यों के विधानसभा के चुनाव होने हैं, गुजरात और हिमाचल प्रदेश के। लेकिन राज्यों से इतर जो पॉलिटिक्स है, अगर लोकल लेवल की पॉलिटिक्स है, उस पर अगर अपना ध्यान कंसंट्रेट करें, जो देश की बड़े शहर हैं वहाँ की जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, जैसे BMC, BMC का जो मुंबई महानगर पालिका है उसके चुनाव की बात करें, बैंगलोर नगर पालिका चुनाव की बात करें, Delhi नगर निगम की चुनाव की बात करें, चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बात करें, शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बात करें, इन सारे राज्यों के जो बड़े राज्य हैं और जहां पर कई सारे जगहों पर उन शहरों में BJP का होल्ड है, एक्सेप्ट मुंबई महानगर पालिका को छोड़ दें, जहां पर BJP का होल्ड है, BJP उन राज्यों में जिस तरह की पॉलिटिक्स बदल रही है, जिस तरह से आपका एसर्शन हो रहा है, वहां पर अपने होल्ड को कमजोर करने को तैयार नहीं है। मोटी बात अगर उसमें से निकालें थ्योरी, तो BJP अपने होल्ड को कम करने को तैयार नहीं है। जिस तरह से Delhi में एमसीडी को यूनिफाई किया गया, जिस तरह से चंडीगढ़ में BJP वहाँ पे दो सीट पीछे रह गई, आप दो सीट ज़्यादा थी, लेकिन वहाँ के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव में जो मेयर BJP का बना, चूँकि कांग्रेस का एक सदस्य स्विच ओवर करके BJP ज्वाइन कर लिया, और उसके बाद वहाँ पे कुछ आमूलचूल परिवर्तन किए गए, जो कर्मचारियों का जो पे ग्रेड होता है उसको लेकर। शिमला नगर पालिका का जो चुनाव होना है अगले दो महीनों में, वहाँ पर किस तरह से BJP अपनी गोटियाँ सजा रही है। जो बैंगलोर का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव होना है वो एक साल से ज़्यादा हो गया, वो अटका पड़ा है, वहाँ पर किस तरह से BJP अपनी फील्डिंग कर रही है। तो PurePolitics में हम बात जो स्थानीय निकाय हैं, लोकल बॉडी के चुनाव हैं और वहाँ की जो पॉलिटिक्स जैसे जैसे इवॉल्व हो रही है, तो हम बात उन म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि जो Delhi का एग्जाम्पल लेते हैं और फिर चंडीगढ़ का एग्जाम्पल लेंगे, फिर शिमला और बैंगलोर पे चलेंगे। ये चारों जगहें ऐसी है जहां पर BJP का होल्ड है, यानी कि लोकल बॉडी के का जो अस्तित्व है, लोकल बॉडी जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, वहां पर BJP सत्ता में काबिज है। तो अगर Delhi की बात करें तो कई दशकों से BJP वहां पर सत्ता में काबिज है, और जब पिछली बार शीला दीक्षित ने कोशिश की थी कि BJP को के होल्ड को कम करने के लिए, उन्होंने ट्राइफेकेट कर दिया था म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को। अब चूंकि चुनाव इस समय ड्यू था, लेकिन BJP को लगा कि जिस तरह से आपका एसर्शन हुआ है Punjab में, तो ये मोमेंट जो है सही नहीं है चुनाव का, तो इसलिए चुनाव को थोड़ा सा खिसका दिया जाए। और मोहरा ये बनाया गया कि BJP जो चाहती है कि वो जो तीनों म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है जहां पर ये मुद्दा काफ़ी सालों से BJP का डिमांड था कि इनको यूनिफाई किया जाए, क्योंकि यहां पर जैसे साउथ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है वहाँ पर उसका जो रेवेन्यू ज़्यादा है, लेकिन नॉर्थ और जो ईस्ट है उसका रेवेन्यू कम है। तो इसलिए रेवेन्यू डिफिसिट जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है उनको यूनिफाई कर दिया जाए ताकि वो बेहतर तरीके से इफिशिएंटली वर्क कर सकें। क्योंकि BJP का जो आरोप है कि केजरीवाल कई सालों से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के एम्प्लॉय को पैसे नहीं दे रहे हैं और दोनों के बीच में जो कॉन्फ्रंटेशन की स्थिति पहुंच गई थी, वहां पर BJP को लगा कि चुनाव टालने का और कम से कम चुनाव में जाने का, इमेज मेकओवर का ये सबसे बेहतर तरीका हो सकता है। लेकिन तब तक BJP को ये समय मिल जाएगा अपने घर को दुरुस्त करने के लिए, अपनी एंटी इनकम्बेंसी को धोने के लिए, इमेज मेकओवर करने के लिए, और आपका जो सेशन है, आ, आपका जो एक तरह से हवा में जो आपकी लहर चल रही है उसको कहीं ना कहीं न्यूट्रलाइज करने के लिए। अगर हम दूसरे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की बात करें, जो ताज़ा एग्जाम्पल चंडीगढ़ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का है, वहाँ पर पिछले रविवार को गृह मंत्री अमित शाह गए थे और उन्होंने एक वहाँ पे घोषणा की कि वहाँ के जो एम्प्लॉय हैं, जो यूटी कैडर के एम्प्लॉय हैं, वो उनको सेंट्रल कैडर में तब्दील करने का, यानी कि उनकी जो सेवा शर्तें हैं जो इस समय Punjab सर्विस रूल से गाइड होती है वो सेंट्रल सर्विस रूल से गाइड होगी। यानी कि सेंटर अगर कोई भी पे स्केल, कोई भी जो उनके रिटायरमेंट की जो उम्र सीमा है, वो सारी सेंटर वाली जो रूल्स हैं वो उन पे लागू होगा। अब सवाल ये था कि BJP के कई सारे नेता ये कह रहे थे कि ये जरूरी कम कदम था, लेकिन ये अक्टूबर में होना चाहिए था, क्योंकि जो चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव था वो अक्टूबर के बाद जब वहाँ पे चुनाव हुए उसमें BJP, जहाँ पर चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन BJP का शासन है, वहाँ पर BJP को झटका लगा और BJP दो सीटों से पीछे रह गई। ये अलग बात है कि वहाँ पे मेयर फिर बाद में BJP का बना, डिप्टी मेयर भी BJP का बना, लेकिन जो BJP की लीडरशिप चाहती थी कि ये फैसला पहले हो ताकि उसका उन्हें चुनावी लाभ मिल सके, लेकिन जब वहां पे सेटबैक लगा तो अमित शाह को ये लगा कि ये फैसला तो काफी दिनों से BJP का की जो लोकल इकाई है वो डिमांड कर रही थी और उस पर चूंकि वहां पर इलेक्शन कमीशन का रूल लग गया था और इसलिए वो फैसला नहीं ले पाए, लेकिन ये जो मोमेंट है ये सही समय है ये फैसला लेने के लिए, क्योंकि Punjab में आपकी सरकार आ गई है और एक तरह से सरकार के लिए और पार्टी के लिए भी एक स्ट्रैटेजिक मूव के तौर पे इसको देखा जा सकता था, क्योंकि इस फैसले करने से इसका फॉल आउट इफेक्ट क्या होगा कि जैसे ही आप तेईस हजार जो एम्प्लॉय हैं उनको जब ये बेनिफिट देंगे तो Punjab कैडर के जो एम्प्लॉय है वो डिमांड करेंगे कि उन्हें भी ये बेनिफिट मिलना चाहिए, और वो बेनिफिट Punjab सरकार दे नहीं सकती क्योंकि वहाँ पे जो फिस्कल डेफिसिट की स्थिति है, जिस तरह से उनके ऊपर कर्ज है, अगर Punjab सरकार उसको देगी तो उनके ऊपर और बर्डन बढ़ेगा। तो एक तरह से विन विन सिचुएशन था पार्टी के लिए और सरकार के लिए कि वहां पर एम्प्लॉय को ये बेनिफिट देना, और उससे एक तीर से कई सारे निशाने सध गए। एक तरह से Punjab चंडीगढ़ जो यूनियन टेरिटरी है वहां पर जो BJP की एमपी है, दो साल के बाद वहां पे चुनाव होने हैं और जो सरकारी कर्मचारियों का वोट बैंक है उसका भी उन्हें फायदा मिलेगा। तो चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को फायदा पहुंचाने के लिए दूसरा एक्शन लिया गया। अब आते हैं शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। चूंकि हिमाचल प्रदेश में अगले इसी साल चुनाव होने हैं नवंबर में, और वहां पर अगले दो महीनों के भीतर भी जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है उसके चुनाव होने हैं। अब BJP की समस्या वहां पे ये है कि वो असेंबली इलेक्शन से पहले उससे एक तरह से इलेक्टोरल मैंडेट म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में शिमला में लेना पड़ेगा और अगर BJP वहां पर हार जाती है तो उसका एक बहुत बड़ा नेगेटिव मैसेज जाएगा असेंबली चुनाव के पहले। अब BJP वहां पे आ, सोच तमाम तरह की चर्चाएं चल रही है कि क्या शिमला का जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन चुनाव है उसको क्या टाला जा सकता है या उसको क्या असेंबली चुनाव के साथ कराया जा सकता है, ताकि BJP को पहले वो जो फ्लोर टेस्ट है उसमें भाग न लेना पड़े, क्योंकि दोनों तरह की स्थिति हो सकती है। अगर BJP जीत जाएगी तो निश्चित रूप से मोरल बूस्टर होगा BJP के लिए कि वो उस जीत के साथ असेंबली इलेक्शन में जाएगी, लेकिन अगर BJP हार जाती है तो निश्चित रूप से पहले ही पिछले साल अक्टूबर नवंबर में वो बाईपोल हार चुकी है, चार जो बाईपोल हुए थे, और उसके बाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव भी हार जाती है, तो असेंबली चुनाव में फेस करना काफ़ी मुश्किल होगा BJP को वहाँ की जनता से। तो इसलिए वहाँ भी इस तरह की स्ट्रैटेजी और ये खोले जा रहे हैं पत्ते और ये किताब से, रूल बुक से पढ़ा जा रहा कि क्या कोई ऐसा क्लॉज है जिसके कारण शिमला का जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन चुनाव है वो असेंबली के साथ कराया जा सकता है, उसको डेफर किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ डिलिमिटेशन वाली जो प्रॉब्लम है वो तो वो एंगल नहीं ले सक, नहीं लग सकता जो Delhi में लगाया गया है, क्योंकि वहां पे पहले ही डिलिमिटेशन हो चुका है, जहां पे वार्ड की संख्या बढ़ाई गई है जो चौंतीस से इकतालीस की गई है, यानी कि सात नए वार्ड जोड़े गए हैं। अब आते हैं Bangalore municipal corporation. Bangalore municipal corporation का चुनाव एक साल से अटका पड़ा है, वहां पे चुनाव होने हैं, लेकिन वो चुनाव इसलिए अटका पड़ा है क्योंकि वहां पर जिस तरह की आ, कास्ट समीकरण और जो आ, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी है कि वहाँ पे जो लोकल बॉडी के चुनाव हैं वहाँ पर जो रिजर्वेशन है वो वहाँ पे इम्प्लीमेंट किए जाएं और उसके लिए जो डेटा है वो काफ़ी साइंटिफिक होने चाहिए, और उसके लिए सरकार को निर्देश दिया है कि वो एक अलग कमीशन बनाए या एक अलग ग्रुप बनाए और वो जो पिछड़ी जातियाँ हैं उसका सही डेटा लेकर आए और उसके बाद वहाँ पे उस रिजर्वेशन के आधार पर चुनाव हो। अब सरकार की समस्या है कि वहाँ पर चुनाव कराए या फिर पहले वो जो पिछड़ी जातियां हैं उसकी जनगणना कराए और किस तरह से वो उस नए बबेला में फंसे जिसके कारण वो म्युनिसिपल चुनाव वहां पे अटका पड़ा है। महाराष्ट्र का जो महानगर यानी कि BMC है उसका चुनाव भी इसी एंगल से अटका पड़ा है। लेकिन इन जिन राज्यों में BJP की होल्ड है, जिन राज्यों में स्थानीय निकायों में BJP का होल्ड है, वहां पर मोटी बात है कि BJP अपने होल्ड को किसी कीमत पर कम करने को तैयार नहीं है, अपना जो टर्फ है, अपना जो मजबूत विकेट है उसको खोने को तैयार नहीं है और इसके लिए तमाम तरह की राजनीति और जो कार्ड हैं वो पत्ते खेले जा रहे हैं, जिसका कि उदाहरण आपने देखा कि Delhi, चंडीगढ़ या शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव एक तरह से उसके साफ उदाहरण हैं। शंकर अर्निमेष, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।